तो Hello frnds, आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से एक नई वीडियो में। तो दोस्तों आज की video में बात करने जा रहे हैं jkssb का health and medical department का जो Expected cutoff kya रहने वाला पोस्ट वाइज। हाँ दोस्तों, हमने टोटल कितनी पोस्ट इसमें ऐड की हैं उसके बारे में आगे हम बात करेंगे और इनकी कैटेगरीज का क्या कट ऑफ रहने वाला दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, जिसका मेरे पास जितना मैक्सिमम डाटा था मैंने उसी के बेसिस पे जो है आपका Expected cutoff निकाला है। बाकी आप सभी को बताइए एग्जैक्टली तो हो नहीं सकता, थोड़ा बहुत प्लस माइनस चलता है, लेकिन आपका कट ऑफ इसी के आसपास रहेगा, ऐसा आप बिल्कुल मान के चलिए। तो दोस्तों कौन कौन सी पोस्टेज है, जैसे कि आप अभी देख रहे हो, फर्स्ट ऐसे पोस्टेज है junior health inspector and educator की पोस्टेज है, एक्सरे की पोस्टेज जो है उसकी वैकेंसी, ओटी यानी ऑपरेशन थिएटर की, मेडिकल सोशल वर्कर और जूनियर स्टाफ नर्स और जूनियर लैब टेक्नीशियन। दोस्तों मेरे पास जो डाटा था मैक्सिमम इन्हीं का था। मैंने आपसे जो कमेंट पूछा था कि आप अपनी पोस्ट और कैटेगरी हमें कमेंट कीजिए दोस्तों, तो काफ़ी कैंडिडेट्स ने उसमें अपनी पोस्ट और कैटेगरी जो भेजी, तो जो मेरे पास डाटा था ज़्यादा से ज़्यादा इन्हीं का था, तो इसी के बेसिस पे और इन्हीं का जो है मैं Expected cutoff आज की video में बताने जा रहा हूँ दोस्तों। अदर जो पोस्टेस रह गई हैं, जो भी कैंडिडेट्स अदर पोस्ट से बिलोंग करता है, तो वो मुझे कमेंट सेक्शन में अपनी कैटेगरीज और अपने मार्क्स कमेंट करना, साथ में दोस्तों पोस्ट स्पेशली, क्योंकि उसी के बेसिस पे हम बता सकते हैं कि आपको जो पोस्ट वाइज आपका क्या कट ऑफ रहने वाला है। तो ठीक है दोस्तों, आप मुझे वीडियो के कमेंट में करना कमेंट करना, तो नेक्स्ट वीडियो आपको उसके रिलेटेड जल्दी ही मिल जाएगी। तो फिलहाल हम कुछ डाटा देखें आगे जाने से पहले, आपको कट ऑफ बताने से पहले कि आपके जो टोटल कैंडिडेट कितने सिलेक्टेड होंगे, यानी नेक्स्ट स्टेज के लिए कितने जाएंगे, कितने गुना कैंडिडेट्स जाएंगे। अगर हम देखें दोस्तों पिछला कुछ रिकॉर्ड देखें जो jkssb द्वारा रिजल्ट अनाउंस किए गए, ठीक है, जो जो कैंडिडेट्स क्वालिफाई किए गए रिटन एग्जाम में फॉर नेक्स्ट स्टेज के लिए, वो ज़्यादा से ज़्यादा चार गुना, यानी बहुत ही उन्होंने सेलेक्टेड किए, उसमें जो रेशो ली एक चार की, यानी एक वैकेंसी पे चार कैंडिडेट्स को बुलाया गया डॉक्यूमेंटेशन के लिए। या फर्दर जो स्किल टेस्ट होगा कुछ पोस्टर्स का, इसमें आप सभी को पता है, ठीक है, उसी बेसिस पे अलग अलग लगभग चार गुना कैंडिडेट्स को ही एलिजिबल बुलाया गया। तो अगर बारह सौ का आपका जो वैकेंसी पे जैसे सभी को पता टोटल है, उन्हीं के बेसिस पर बात करें तो एक चार के रेशो से यानी टोटल आपके अड़तालीस सौ पाँच हज़ार मैक्सिमम आप मान के चलिए, क्योंकि चालीस हज़ार आप सभी को बताया कि प्लस इतना जो है jkssb की तरफ से ऑफिशियल डाटा बताया गया था कि इतने कैंडिडेट्स का रिटर्न एग्ज़ाम हुआ है, इतने कैंडिडेट्स जो क्वालिफाई यानी अपीयर हुए थे एग्ज़ाम में, जो एग्ज़ाम सेंटर में बैठे हुए थे। आप सभी को पता है कि jkssb द्वारा जो है नोटिफिकेशन निकाली गई थी इसके रिगार्डिंग, जैसे ही आपका एग्ज़ाम कंप्लीट हुआ था पूरी डिटेल वहाँ पे दी गई थी। तो मैक्सिमम मान के चलिए कि जो सेकंड स्टेज के लिए जाते हैं पाँच हज़ार चले जाएंगे, छः हज़ार यार मान लो, चलो मैंने छः हज़ार मान लिया, ठीक है, इससे ज़्यादा आप सभी को पता नहीं जाएंगे, ठीक है। तो अब देखिए एक मैंने दोस्तों सर्वे करवाया था, उसी के बेसिस पे हम कुछ देखें कि आपका जो कट ऑफ था, जैसे ही आपके आंसर की आउट हुई थी तो मैंने सिंपल आपसे क्वेश्चन पूछा था, आंसर की चेक करने के बाद जो है आफ्टर डिडक्ट आपके कितने मार्क्स बन रहे हैं, ठीक है। उसमें कैंडिडेट्स ने अलग अलग जैसे कि 45 टू 50 के बीच में थे 38 परसेंट, fifty five to sixty के बीच में थे तेरह percent candidates, sixty five to seventeen के बीच में थे उन्नीस percent, seventy five to eighty five के बीच में थी फोर्टी परसेंट और एटी फाइव प्लस जो थे सत्रह परसेंट। यानी आप देखो कि एटी फाइव प्लस रेशियो ज़्यादा थी। ठीक है दोस्तों, तो अगर इन्हीं के बेसिस पे आप देखोगे तो मेरे आइडिया से यहाँ से जो कैंडिडेट्स लगभग सत्तर के आसपास है, चाहे वो किसी भी कैटेगरी से बिलोंग करता है, वो उसके चांसेस हैं कि वो जा सकता है नेक्स्ट स्टेज के लिए। ठीक है दोस्तों, बाकी आप सभी को पता कि फाइनल कट ऑफ इससे अलग ही थोड़ा होगा, फिर से बनाया जाएगा, जैसे आपके डॉक्यूमेंटेशन होते हैं, स्किल टेस्ट होता है, फर्दर जो, जो आपकी है, ठीक है, देन उसी के बाद जो है आपका नेक्स्ट बताया जाएगा। दोस्तों इन सर्वे को दिखाना मेरा सिंपल एक ही पॉइंट, एक ही मकसद था कि आपको देखिए, जैसे आप सभी को पता है, अगर चालीस हज़ार का आप दस से पंद्रह परसेंट देखो तो लगभग छः पाँच छः हज़ार ही होता है, ठीक है। तो यानी सेकंड स्टेज के लिए जो जाएंगे छः हज़ार ज़्यादा से ज़्यादा मान के चलिए जो कैंडिडेट्स होंगे क्वालिफाई होंगे फॉर नेक्स्ट स्टेज के लिए, जो उनका स्किल टेस्ट, किसी का इंटरव्यू, अदर जो जो प्रोसेस होगा, यानी जो डॉक्यूमेंटेशन होगा, तो खुद आप आइडिया लगा सकते हो कि कट ऑफ कितना हाई जाने वाला है। तो चलिए आगे हम बात करें जो आपका Expected cutoff कितना रहने वाला है category wise. Expected cut off category wise का एससी का 75 टू 80 यानी 75 से लेकर 80 के आसपास ही कट ऑफ रहेगा दोस्तों। ओबीसी कैटेगरी का 70 प्लस जाने के चांसेस हैं, 70 हो गया, जो 70 पे भी है यानी 17 मार्क्स इनके आ रहे हैं, वो भी थोड़ा सिक्योर है जो कि नेक्स्ट स्टेज के लिए एलिजिबल हो जाएगा दोस्तों, ठीक है। बाकी फाइनल कट ऑफ आप सभी को पता है इससे थोड़ा हाई जाएगा, देन इसी के बाद पूरा डाटा आएगा। देखिए ओपन की अगर बात करें तो 85 इतने जाने के चांसेस हैं। तो दोस्तों साथ में रिजल्ट की बात करें, आपका रिजल्ट जो है हमें जो है हफ्ते के अंदर अंदर चांसेस हैं बिल्कुल देखने की, जैसे आपको तीन तारीख तक लास्ट डेट दी गई है आपके आंसर की चेक करने की, देन उसी के बाद जो है आपका बिल्कुल रिजल्ट जल्दी ही अनाउंस कर दी जाएगा, जैसे मैंने आपको बताया। यानी आज दोस्तों आपकी लास्ट डे है, ठीक है, देन आपको हो सकता है कि आज शाम को रिजल्ट हो जाए, आज शाम को नहीं कल या परसों कभी भी आपका रिजल्ट अभी नेक्स्ट वीक कभी भी आ सकता है दोस्तों, ठीक है। एसटी की बात करें तो सत्तर से लेकर पचहत्तर के बीच में इनका भी नॉर्मल यहाँ तक रहने वाला है। ई डब्ल्यू एस का sixty five to seventy two, पैंसठ टू बहत्तर के बीच में रहने वाला है, क्योंकि यहाँ पे अभी थोड़ा हम माने कि कंपटीशन कम है। बाकी अदर्स कैटेगरी बात करें, जैसे ओपन में हो गया, एससी में हो गया, यहाँ पे और आरबीएम में भी थोड़ा कंपटीशन है, तो सेवेंटी फोर टू एटी वन इन्हीं कैटेगरीज का मेरे पास डाटा था दोस्तों, और मैंने आपको इन्हीं पोस्टेस का जो डाटा था और इन कैटेगरीज का ही मेरे पास मैक्सिमम डाटा था, तो ये मैंने आपको कट ऑफ बताया दोस्तों। बाकी आप सभी को बताया कि ये एग्जैक्टली तो कट ऑफ है नहीं, ठीक है, थोड़ा अप डाउन कट ऑफ होगा, लेकिन ये आप मान के चलिए एटी फाइव जो इतना ही परसेंटेज आप मान के चलिए कि जो आपका कट ऑफ एक्यूरेट है दोस्तों, ठीक है। बाकी थोड़ा बहुत अप डाउन होगा, दो से चार नंबर अप डाउन हो सकता है, लेकिन इससे ज़्यादा नहीं दोस्तों। मैक्सिमम आपका कट ऑफ इन्हीं के आसपास रहेगा। जैसे आपका रिजल्ट मैं मान मान रहा हूँ कि जल्दी से जल्दी आपका आउट हो जाएगा दो से तीन दिन के अंदर, यानी नेक्स्ट वीक बिल्कुल चांसेस आने के रिजल्ट। तो दोस्तों ये थी वीडियो, वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो लाइक दोस्तों करना ना भूलना। तो जैसे मैंने आपको बताया इन पोस्टर्स के अलावा जो कैंडिडेट्स हैं वो कमेंट सेक्शन में जाके मुझे अपने मार्क्स, पोस्ट और कैटेगरीज कमेंट कीजिए। नेक्स्ट वीडियो आपको इसके रिलेटेड मिल जाएगी दोस्तों। तो फिलहाल आज की वीडियो हम यहीं पे कंप्लीट करते हैं, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।